तो ये देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे ये कहा जा रहा है boy is trying to start the a fire by focusing sunlight on a piece of paper using a convex lens. Focal length यहाँ पे दिया हुआ है टेन सेंटीमीटर। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक कन्वेक्स लेंस बना लेता हूँ जिसकी फोकल लेंथ यहाँ पे टेन सेंटीमीटर है। This is the convex lens, इसका फोकल लेंथ यहाँ पे प्लस टेन सेंटीमीटर मेंशन है। डायमीटर ऑफ सन, अब यहाँ पे जो है जो सन है और वो उसका डायमीटर, मतलब यहाँ पे जो ये जो डायमीटर है, मतलब ये अगर मैं इसको ऐसे सन कंसीडर कर लूँ, ये यहाँ से ये इसको मैं सन कंसीडर कर लूँ सन, तो इसका जो डायमीटर है तो ये जो डिस्टेंस होगा एक ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट होगा और ये डिस्टेंस यहाँ से ये कैपिटल डी बाई टू होगा। तो यहाँ से जो रे आएगी जो ऑप्टिक सेंटर से जाएगी वो तो ऑप्टिक सेंटर से चली जाएगी, लेकिन जो फोकस से यहाँ से जाएगी, फोकस से वो यहाँ पे कहीं पे आ, ऐसे इधर जो सेंटर से जाएगी वैसे चली जाएगी। तो जो पैरेलल यहाँ से जो पैरेलल आएगी वो यहाँ से कहीं फोकस से पास होगी। तो एक्चुअली यहाँ पे कहीं पे यहाँ पे यहाँ पे उसका इमेज क्रिएट हो जाएगा। This is the image of sun and something will look like this. अगर इसका इधर वाले का बनाओगे तो ये वाला ऐसे दिखेगा। तो यहाँ पे अपना इमेज बन जाएगा, यहाँ पे इमेज, ठीक है, जो कि पेपर पे बनेगा। दिस इज द पेपर। और ये यहाँ से ये जो डी है स्मॉल डी बाई टू है, diameter of image, and this is the focal length F, this is the U. और अब यहाँ से तुम देखोगे इस वाले एक छोटे से ट्रायंगल में आ जाओ यहाँ, तो यहाँ पे जो डेटा दिया हुआ पहले मैं उस डेटा को लिखता हूँ। तो जो डेटा दिया हुआ वो ये दिया हुआ है कि जो फोक, फोकल लेंथ एफ है वो दस सेंटीमीटर है, डायमीटर ऑफ सन डी की यहाँ से diameter of sun D by two, mean distance from earth and radius, ये यू है, दैट इज रेडियस यहाँ से यू है, ये इसकी डिस्टेंस वन पॉइंट फाइव है। Diameter of sun of image मतलब स्मॉल डी की कैलकुलेशन हमें करनी है। तो इस छोटे से ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में आ जाओगे, ये एंगल अगर अल्फा है तो ये भी एंगल क्या होगा, अल्फा होगा, ठीक है। तो यहाँ से जो टेन अल्फा है, टेन अल्फा वो D by two upon small D by two और एफ के इक्वल होगा। It is also equal to capital D by two और रेडियस यू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ठीक है। और अब यहाँ से तुम देखोगे इस इक्वेशन से तो जो स्मॉल डी है वो डी एफ अपान यहाँ से यू के इक्वल आ जाएगी, डी एफ यू के इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ से डी जो है डायमीटर, डायमीटर ऑफ सन यहाँ से ले लो, वो यहाँ one point three nine into ten की पावर यहाँ से नाइन मीटर दिया हुआ और फोकल लेंथ यहाँ से दिया हुआ, फोकल लेंथ कितना, फोकल लेंथ दस सेंटीमीटर है, दस सेंटीमीटर टेन की पावर माइनस टू मीटर के इक्वल है। जो यू है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, वो वहाँ से अगर देखोगे आ, हाँ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू जो कि 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर यहाँ से 11 है, ठीक है। तो 1.8 जब इसको सॉल्व करोगे पूरा, तो पूरा इसको सॉल्व करने स्मॉल डी की वैल्यू आ जा रही है 9.1 point one into ten, nine point two into ten की पावर माइनस फोर मीटर के इक्वल आ जाएगी। तो अपना जो है वो सी ऑप्शन सही हो जाता है।